नमस्कार, जोहार आप सभी को। EMRS ने फाइनली परमानेंट टीचरों की रिक्रूटमेंट अनाउंस कर दी है। पिछले बार जिन लोगों का पैसा डूबा था, एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर आइएगा कि एनटीए ने करा क्या, आपके पैसे लिए और वापस नहीं किए। तो नीचे आप लोग एक बार हाजिरी लगा दीजिएगा। फिलहाल नई रिक्रूटमेंट आ चुकी है, इस बारे में हम लोग बात करेंगे कि किस किस पोस्ट के लिए जो है वैकेंसी आई हुई है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट मैं आपको बता दूं, ऑनलाइन सबमिशन का जो एप्लीकेशन का फॉर्म का वो डेट है वो 31 जुलाई तक जो है आप इसे कर पाओगे। और यहाँ से देख लो, प्रिंसिपल के लिए जो पैसे चार्ज किए जाएंगे दो हज़ार रुपये, पीजीटी पोस्ट के लिए यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए पंद्रह सौ रुपये, और नॉन टीचिंग स्टाफ की अगर आप अप्लाई करने के लिए जा रहे हो तो एक हज़ार रुपये आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। आगे देखिए जो एग्जामिनेशन होगा वो क्या होगा, यहाँ से देख लो आप। ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन 180 मिनट का टीचिंग स्टाफ यानी कि आप अगर प्रिंसिपल पीजीटी पोस्ट के लिए जा रहे हो तो 180 मिनट का टाइम आपको मिलेगा, यानी कि तीन घंटे का वक्त मिलेगा। <clears throat> अगर नॉन टीचिंग स्टाफ की बात करें तो डेढ़ सौ मिनट आपको यहाँ पे दिया जाएगा, यानी कि ढाई घंटे का समय आपको दिया जाएगा। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, ये सारी चीज़ें बाद की बातें हैं, ये बाद में आपको देखने को मिलेगा। अब सवाल आता है कि कौन-कौन इसे अप्लाई कर सकता है, किस-किस जगह की है, वैकेंसी कितनी है, पहले वो आप देख लो। देखिए ई डबल एस ई के नाम से ये जाना जाता है, EMRS staff selection exam के नाम से ये जाना जाएगा। प्रिंसिपल के लिए 303 पोस्ट है, <clears throat> पीजीटी के लिए दो हज़ार दो सौ छियासठ पोस्ट है, अकाउंटेंट के लिए तीन सौ इकसठ पोस्ट है, जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट यानी कि जिसे शॉर्ट फॉर्म में जे एस ए कहा जाता है सात सौ उनसठ पोस्ट है, लैब अटेंडेंट के लिए तीन सौ तिहत्तर, टोटल चार हज़ार बासठ पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट आई हुई है। अब देखिए सब्जेक्ट की अगर मैं बात करूं पीजीटी के लिए तो English, Hindi, math, chemistry, physics, bio, history, geography, commerce, economics और कंप्यूटर साइंस की रिक्रूटमेंट आई है। और पीजीटी में दो हज़ार छियासी पदों के रिक्रूटमेंट है। ईडब्ल्यूएस के लिए अलग से पोस्ट है। ये सारी जानकारी आपको यहाँ से दिख रही होगी। अब बात करते हैं post graduate teacher third language की, तो थर्ड लैंग्वेज में भी वैकेंसी है। मराठी, उड़िया, तेलुगु, संस्कृत, बंगाली और संथाली की भी रिक्रूटमेंट आई हुई है। कुल मिलाकर बात है कि ट्राइब एरिया, जहाँ पे जो ट्राइब ग्रुप हैं उनकी लैंग्वेज आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। अब देखिए जो नॉन टीचिंग पोस्ट है उसके बारे में भी मैं आपको बता दूं, जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट, अकाउंटेंट और लैब अटेंडेंट की एक हज़ार चार सौ तिरानवे पोस्ट आपको देखने को मिल जाएगी। अब देखिए बाय द वे किन्हीं को कुछ डाउट रहता हो ना तो देखिए यहाँ से देख लो, only Indian citizen are eligible to apply, यानी कि भारत से कोई भी किसी भी स्टेट से बिलोंग करता हो, डजेंट मैटर दैट, हर कोई इसे अप्लाई कर सकता है। पहली बात हो गई। दूसरी बात देखिए, जो लिखी गई है, जो कटअप डेट है ना सारे एज लिमिट को लेकर या एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर, वो 31 जुलाई 2003 से माना जाएगा। इस बात का खास ख्याल रखिएगा, 31 जुलाई 2003 से माना जाएगा। सैलरी की अगर मैं बात कर लूँ तो प्रिंसिपल के लिए देखिए जो अठहत्तर हज़ार आठ सौ यानी कि seventy eight thousand eight hundred से लेकर दो lakh nine thousand two hundred rupees तक आपको प्रोवाइड किया जाएगा। पीजीटी की अगर मैं बात करूं तो सैंतालीस हज़ार छः सौ यानी कि forty seven thousand six hundred से लेकर एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ रुपये आपको दिए जाएंगे। अकाउंटेंट की बात करूँ तो पैंतीस हज़ार चार सौ लेकर से लेकर एक लाख बारह हज़ार तक है। जे एस ए जूनियर सेक्रेटरीट के लिए जो है सैलरी आपको मिलेगी उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर के तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक। लैब अटेंडेंट की अगर मैं बात करूं तो अट्ठारह हज़ार से लेकर छप्पन हज़ार नौ सौ रुपये तक आपको दिया जाएगा। अब देखिए ये पेन पेपर टेस्ट होगा, ऑनलाइन एग्जामिनेशन नहीं होगा, ऑफलाइन एग्जामिनेशन होगा। अब थोड़ी सी syllabus के बारे में बात करते हैं, एक डिटेल से अलग से syllabus हम लोग बना लेंगे। अब यहाँ से देखिए choice of medium of question, यानी कि थर्ड लैंग्वेज वगैरह के लिए जो है आप हिंदी इंग्लिश आपको तो मिलेगा ही, और थर्ड लैंग्वेज जो भी होगा आपका जैसे कि मराठी संथाली के लिए वो आपको अलग से लैंग्वेज देखना पड़ेगा। एग्जाम पैटर्न की बात कर लेते हैं। 130 मार्क्स जो है वो एग्जाम रहेगा ऑब्जेक्टिव टाइप का, और लैंग्वेज के लिए जो है 20 मार्क्स अलग से लिया जाएगा, और इंटरव्यू और पर्सनालिटी टेस्ट के लिए 40 नंबर दिए जाएंगे। किसकी बात हो रही है? प्रिंसिपल की बात हो रही है, प्रिंसिपल के syllabus की। पार्ट ए में रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी से प्रश्न पूछा जाएगा, जनरल अवेयरनेस से क्वेश्चन पूछा जाएगा। देखिए रीजनिंग में 10 प्रश्न पूछे जाएंगे, 10 मार्क्स ही मिलेंगे, यानी कि हर क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा। जनरल अवेयरनेस की बात करें तो 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 20 नंबर के ही एग्जामिनेशन होगा। और थर्ड लैंग्वेज की अगर मैं बात करूं या I mean English के से 10 प्रश्न और हिंदी से 10 प्रश्न पूछे जाएंगे, 20 क्वेश्चन रहेगा और 20 ही नंबर आपको मिलेंगे। 50 नंबर देखिए एकेडमिक और रेसिडेंशियल एस्पेक्ट से क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो कि एन ई एस टी एस की वेबसाइट पे अवेलेबल है। मैं ये अलग से एक वीडियो डिटेल जो है प्रिंसिपल के ऊपर बना दूंगा। बाय the way principal की अगर वीडियो चाहिए होगी आपको डिटेल से syllabus को समझने के लिए तो नीचे प्रिंसिपल लिखकर आप कमेंट कर देना। और जिनको पीजीटी, देखिए मैं बता देता हूँ, पीजीटी और प्रिंसिपल के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए जो कि नवोदय विद्यालय और केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा ले लिए गए हैं, वो आपके काम में बहुत ही आने वाला है क्वेश्चन पेपर। आपको सिर्फ और सिर्फ सेवेंटी रुपीज़ एक छोटा सा ट्रांजैक्शन करना है। जो भी 10 साल के क्वेश्चन पेपर हैं डी ट्रिपल एस बी के, के बी एस के, एन बी एस के, जो कि बहुत अच्छे संस्थान माने जाते हैं, उनके पेपर से अगर आपने प्रश्नों को देख लिया कर लिया तो काम आपका बन जाएगा। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल कर सकते हो। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh, आप मुझे वहाँ पे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, previous year question paper available हो जाएगा। नोट्स के लिए मैं आपको बता दूं, अगर आप प्रिंसिपल के नोट्स के लिए 700 पे करोगे तो आपको प्रिंसिपल के नोट्स मिल जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पीजीटी के लिए। पीजीटी के लिए जो कंसर्निंग सब्जेक्ट्स है 130 मार्क्स का होगा और 20 मार्क्स होगा लैंग्वेज से। यहाँ पे देखिए syllabus इन्होंने बांट रखा है। जनरल अवेयरनेस से प्रश्न पूछा जाएगा दस, नंबर मिलेंगे दस। रीजनिंग एबिलिटी से प्रश्न पूछे जाएंगे बीस, नंबर मिलेंगे बीस। कंप्यूटर से प्रश्न पूछे जाएंगे दस, नंबर मिलेगा दस। टीचिंग एप्टीट्यूड से क्वेश्चन पूछे जाएंगे दस, नंबर मिलेगा दस। अब देखिए डोमेन लैंग्वेज की अगर मैं बात करूं तो सब्जेक्ट जो आपका आता है, इसके अलावा एक्सपीरियंस एक्टिविटी जो पेडागॉजी की है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी से जो प्रश्न है वो सत्तर प्लस पाँच प्लस पाँच यानी कि अस्सी प्रश्न यहाँ से पूछ लिए जाएंगे। और जो लैंग्वेज है वो आपसे जो है दस दस नंबर का हिंदी और इंग्लिश से पूछा जाएगा। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। ये मैंने आप लोगों के साथ syllabus जो है साझा कर दी। मार्किंग स्कीम की बात करें तो नेगेटिव मार्किंग होगी, एक नंबर आपको एक क्वेश्चन को सही करने के लिए मिलेगा। अगर नेगेटिव कर दी तो जीरो पॉइंट टू फाइव यानी कि चार में से चार गलत कर दिया तो एक सही क्वेश्चन का आपको वो जो है श्रद्धांजलि देनी होगी, ऐसा आप समझ लो। syllabus जो है E M R S dot tribal dot G O V dot in पे दे दिया गया है। मैं अलग से एक डिटेल्स जो है ना वीडियो syllabus पे बना दूंगा। बाय the way कोई अगर आपका डाउट आता हो तो इन नंबरों पे कॉल कर सकते हो, सुबह नौ बजे से साढ़े पाँच बजे तक वर्किंग आवर में टाइम भी इन्होंने बता रखा है। और ईमेल आईडी की बात करूं तो E M R S dot recruitment twenty three at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हो आप इनको। और मोबाइल नंबर है zero double one triple two four zero one one two. थोड़ी इंग्लिश बोल दी, मैं आराम से बताता हूँ। शून्य एक एक दो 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 तीन बार दो है और चार जीरो एक एक दो पे आप कॉल कर से कॉल करके जो भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए होगी ये आपको बता देंगे। तो ये वैकेंसी फाइनली आ चुकी है। प्रिंसिपल की जो एज है वो पचास साल से अधिक नहीं होनी चाहिए, पीजीटी के लिए चालीस से अधिक नहीं होनी चाहिए, इन्होंने यहाँ पे जानकारी दे दी है। और भी कोई इंपॉर्टेंट जानकारी है तो देख लीजिए। एज रिलैक्सेशन आपको जो है एससी कैटेगरी या एसटी से अगर आप आते हो तो पाँच साल का, ओबीसी के लिए जो है तीन साल का एज क्राइटेरिया रखा गया है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। और अप्लीकेशन फॉर्म के बारे में इन्होंने कुछ जानकारी दी है तो मैं आपके साथ साझा कर देता हूँ। वेट, यहाँ पे ऐसी कोई बात नहीं दी गई है। देखिए ये सर्टिफिकेट का परफॉर्मा है जो आपको तैयार कर लेना है एग्ज़ाम के लिए। अब देखिए कहाँ कहाँ एग्जामिनेशन सेंटर होगा। अंडमान निकोबार में पोर्ट ब्लेयर पे एग्ज़ाम देना होगा आपको, आंध्र प्रदेश से हो तो विजयवाड़ा में, अरुणाचल प्रदेश से हो तो ईटानगर, आसाम से हो तो गुवाहाटी, बिहार में हो तो पटना ही सेंटर पड़ेगा। अगर मैं झारखंड की बात करूँ तो रांची में इसका सिर्फ सेंटर पड़ेगा, और पंजाब से अगर आप हो तो चंडीगढ़ में इसका एग्जाम सेंटर पड़ेगा। राजस्थान के लिए जयपुर, सिक्किम के लिए गंगटोक, तमिलनाडु के लिए चेन्नई, तेलंगाना के लिए हैदराबाद, त्रिपुरा के लिए अगरतला, उत्तर प्रदेश के लिए लखनऊ और उत्तराखंड के लिए देहरादून यहाँ पे सेट कर दिया गया, वेस्ट बंगाल के लिए कोलकाता। तो ये EMRS की रिक्रूटमेंट थी। नीचे आप कमेंट सेक्शन में जय हिंद जरूर लिखें। अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख ली हो और आपको वीडियो पसंद आया हो, जय हिंद जरूर लिखें। अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सहेलियों तक इस वीडियो को शेयर करें, साझा करें, उन तक इस वीडियो को जरूर पहुँचाएँ। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का दिल की गहराइयों से बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.